जिस आईपीएल मैच का हम हर साल बेसब्री से इंतजार करते हैं, क्या आपको पता है उसकी शुरुआत ही एक मजबूरी थी, जिसे शुरू तो ललित मोदी ने किया था, लेकिन इसे शुरू करने की असली वजह सुभाष चंद्र थे, जिन्होंने बीसीसीआई से लेके आईसीसी तक के रातों की नींद उड़ा दी थी और रातों रात ललित मोदी को इसकी नींव दो हज़ार सात में रखनी पड़ी थी। लेकिन एक तरह से ये तो ऐसी लीग का दूसरा सीजन था, जबकि इसकी असली शुरुआत तो साल उन्नीस सौ अठहत्तर में ही हो चुकी थी। तो हमारे नए दर्शक ऐसे ही जानकारी भरे वीडियोस को देखने के लिए हमारे चैनल POINT FACTS HINDI को सब्सक्राइब करना ना भूलें। अब आइए बढ़ते हैं वीडियो की ओर। बात करें अगर दो हज़ार सात और उन्नीस सौ अठहत्तर के बीच के कनेक्शन की, तो साल उन्नीस सौ अठहत्तर में ऑस्ट्रेलिया के एक मीडिया हाउस के मालिक कैरी ने क्रिकेट के ब्रॉडकास्टिंग और मीडिया हाउस राइट को खरीदने के लिए आईसीसी से बात की, लेकिन आईसीसी ने ये कहते हुए मना कर दिया कि आपके पास कोई एक्सपीरियंस नहीं है। लेकिन कैरी को ये बात बहुत बुरी लगी, इसलिए उन्होंने सभी देशों के बड़े बड़े क्रिकेट प्लेयर्स से ये डील की कि अगर आप हमारी एक प्राइवेट लीग में खेलते हैं तो हम आपको आपके सैलरी से कहीं ज्यादा, लगभग तीन गुना के बराबर सैलरी देंगे। और फिर क्या कहना था, सभी देशों के बड़े बड़े और नामी गिरामी प्लेयर इनकी इस लीग में शामिल हो गए और उन्नीस सौ सतहत्तर में वर्ल्ड सीरीज क्रिकेट को लॉन्च कर दिया, जिसमें ग्राउंड से लेके स्पॉन्सर्स तक सबकी व्यवस्था हो चुकी थी। लेकिन जब इस लीग के बारे में आईसीसी को पता चला तो आईसीसी को ये बात बिल्कुल भी हजम नहीं हुई, जिस वजह से आईसीसी ने ऑस्ट्रेलिया, इंग्लैंड, वेस्ट इंडीज तीनों देशों के क्रिकेट बोर्ड से अपने प्लेयर्स को मना करने को कहा, जिसके बाद ऑस्ट्रेलिया और इंग्लैंड ने तो उनकी बात मानते हुए अपने प्लेयर्स को मना कर दिया, लेकिन वही वेस्ट इंडीज ने इस बात के लिए मना ही कर दी और ये कहा कि हमें जहां ज्यादा पैसा मिलेगा हम वही खेलेंगे। बाद में जब ये सीरीज हुई तो काफी हिट रही और इसका रिजल्ट ये हुआ कि नेक्स्ट सीजन में जो देश वापस लौट गए थे वो भी खेलने आ गए और सीरीज में पार्टिसिपेंट बन गए। जिसके बाद कैरी ने आईसीसी और ऑस्ट्रेलिया से डील करते हुए इस सीरीज को बंद कर दिया और क्रिकेट के मीडिया राइट्स ले लिए और आईसीसी को मजबूरी में ही सही लेकिन उनकी बात माननी पड़ी। फिलहाल ऐसा ही हाल इंडिया में जी मीडिया कंपनी के मालिक सुभाष के साथ हुआ, जिन्होंने क्रिकेट के मीडिया राइट्स खरीदने चाहे, लेकिन इनके पास कोई एक्सपीरियंस न होने की वजह से इनका प्रपोजल तीन अलग अलग बार रिजेक्ट हुआ, जिसकी वजह से इन्हें भी काफी गुस्सा आया और इन्होंने दो हज़ार सात में आईसीसी के द्वारा T twenty world cup announcement के जस्ट सिक्स मंथ पहले आईसीएल यानी Indian cricket league की अनाउंसमेंट कर दी। लेकिन इनके साथ सबसे बड़ी परेशानी ये थी कि इन्होंने अनाउंसमेंट तो कर दी थी, लेकिन उसके लिए कोई तैयारी नहीं की थी, जिस वजह से बीसीसीआई ने कैरी की घटना को याद करते हुए अपने सभी इंडियन प्लेयर को पहले ही वार्निंग दे दी कि अगर कोई भी आईसीएल में पार्टिसिपेट करता है तो उसे हम क्रिकेट टीम से बाहर कर देंगे। और उस वक्त तक इंडियन प्लेयर की सैलरी भी इतनी थी कि उन्हें किसी थोड़े बहुत पैसों से हिलना मुश्किल था।
साथ ही बी सी सी आई ने आई सी सी को भी ये बताने के लिए कहा कि बाकी के क्रिकेट बोर्ड को भी ये सर्कुलेट किया जाए कि अगर कोई इस आई सी एल का हिस्सा बना तो उसे टीम से बाहर का रास्ता देखना पड़ेगा। हालांकि फिर भी सुभाष ने बांग्लादेश और पाकिस्तान और बाकी देशों के रिटायर्ड प्लेयर को मिलाकर टीम बना ली। अब अपने पास दूसरा ऑप्शन न होते हुए देखकर बी सी सी आई ने इनकी फंडिंग रोक दी, जिसके खिलाफ सुभाष कोर्ट भी गए और जीते भी। लेकिन अब बात आई स्टेडियम की, जहां पर बी सी सी आई ने अपनी फुल पावर लगाकर सभी स्टेडियम को मना कर दिया। लेकिन सुभाष फिर भी हार मानने वालों में से नहीं थे। उन्होंने जैसे तैसे जुगाड़ करके ईडन गार्डन के लिए बात की, लेकिन बी सी सी आई को एक बात ये समझ आ गई कि जैसे भी करके कोई न कोई आज नहीं तो कल ऐसे लीग लाता रहेगा। इसलिए इन्होंने आई सी सी के साथ मिलकर ये रूल बनाया कि जब तक किसी भी देश का क्रिकेट बोर्ड ऐसी किसी भी लीग को अप्रूवल नहीं देगा उसे लीगल नहीं माना जाएगा। और उसके बाद बी सी सी आई ने ललित मोदी को ये जिम्मेदारी सौंपी, जिसके बाद तेईस सितंबर दो हज़ार सात को ललित मोदी के द्वारा आई सी एल को काउंटर करने के लिए लीग लॉन्च की गई और साल दो हज़ार नौ में आई सी एल का अस्तित्व एक तरह से खत्म ही हो गया, जब बी सी सी आई के द्वारा उन प्लेयर्स को भी एक्सेप्ट कर लिया गया जो आई सी एल में खेल रहे थे और आई सी एल का बचा खुचा अस्तित्व भी खत्म होने की कगार पर आ गया। वैसे ये कदम तो लिया गया था सुभाष चंद्र जी को रोकने के लिए, लेकिन कहीं ना कहीं उनकी इस मुहिम ने एक नई शुरुआत की क्रिकेट वर्ल्ड में और क्रिकेट का अस्तित्व ही बदल कर रख दिया। तो आपको ये वीडियो कैसी लगी हमें कमेंट करके जरूर बताएं। साथ ही अगर वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें और शेयर करें और हमारे नए दर्शक ऐसे ही जानकारी भरे वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल POINT FACTS HINDI को सब्सक्राइब करना ना भूलें।